जैहिन इस वीडियो में हम देखेंगे कि ट्रेन के छट पर लगी ये जाली नुमा आकिरती आकिरी ये क्या करती है और चोरी से बचने के लिए रेलेवे ने अपने पंखों को 110 बोल्ट क्यों का दिया और ट्रेन का जो AC होता है ये कितने टन का होता है इसकी छमता कितनी होती है और ये इसके नीचे इस तरह से cylindrical drum क्यों लगाए रहा है कोच के बाहर यहां लिखा रहता है side feeling इसका मतलब क्या होता है और यहां lift here क्यों लिखा जाता है रेलेवे अपने ट्रेनों में से इस तरह की screw coupling को हटा कर CBC coupling को क्यों करना चारा है और ट्रेन के अंदर लगे इस lights का मतलब क्या होता है जो बीच में लगे रहते हैं साथ ही रेलेवे अपने toilet को जो CDTS toilet थे इसको हटा कर ये अभी convert करने जा रहा है बायो toilet में रेलेवे अपने आधुनी ट्रेनों से इस side buffer को क्यों हटा दिया और ये क्या करते थे side buffer अब नए ट्रेनों में ये side buffer को क्यों नहीं लगाए जा रहा है आप देखे होंगे किसी ट्रेन के side में यहाँ पीले रंग की पटी बनाई गई है जबकि आप इस ट्रेन में देखेंगे तो यहाँ कोई भी पटी नहीं बनाई गई है किसी ट्रेन के आप बोगी पे देखेंगे तो ऐसे lining यह क्यों खीची गई रहती है इसका मतलब क्या होता है ट्रेन में सफर के दोरान आप ट्रेन के छट पर इस तरह एक जाली नुमा आकरती देखे होंगे इसे roof ventilator कहते हैं आपको पता है कि गरम हवा हमेशा उपर की ओर जाती है जब ट्रेन में भीड जादे हो जाती है तो उसमें गरम हवा बनने लगती है और यह गरम हवा ट्रेन के ऊपर जाती है जिस वज़ा से इसको निकालना जरूरी है नहीं तो ट्रेन डिस बैलेंस होकर गरस्त हो सकता है तो इस हवा को बाहर निकलने के लिए जाली दे दिये जाता है और इसको ऊपर कियो ट्रेन के ऊपर देखेंगे तो इस तरह से निकलने का रास्ता दे दिये जाता है और उसको केवल इस तरह से ढग दिये जाता है कि बारिस के दुरान डारेक्ट पानी लेके चले जाते थे तो रेलेवे ने दिमाग लगाया रेलेवे ने कहा कि लोगों को घर में या तो 220 बोल्ट की AC करेंट रहती है और लाइट कर जाती है तो लोग DC चलाते हैं तो DC अमूमन 12 बोल्ट कर आता है मीडियम लेबल की कोई भी मशीन 24 बोल्ट की बड़ी चीजे रहती है और 5 बोल्ट की छोटे छोटे खिलोने वगरा रहते हैं यानि रेलेवे समझ गई कि AC अगर घर में चाहिए तो 220 बोल्ट डीसी चाहिए तो 24 या 12 चाहिए तो रेलेवे ने दिमाग लगाया रेलेवे ने अपने पंक है तथा बत्ती को 110 बोल्ट डीसी दे दिया अब किसी के घर में 110 बोल्ट डीसी रहता ही नहीं है अब क्या करिए कर ले जाके यह तो यह आपके लिए एकदम बेकार हो गया इस से रेलेवे की समानों की चोरी रुख गई यह 110 बोल्ट डीसी कहां से आता है तो ट जादे से जादे तो जले हुए रहते हैं ऐसा क्यूं होता है आपको पता है पावर इस इकवल टु होता है वोल्टेज इंटू करेंट पी इंटू आई यानि अगर आप वोल्टेज को कम करियेगा तो धारा यानि करेंट बढ़ जाएगा अब ट्रेन में 110 बोल्ट रहता है और घर में 220 बोल्ट यानि ट्रेन का वोल्टेज कम है तो वोल्टेज कम होने से उसमें धारा बढ़ जाती है इस वज़े से तार के जलने की समस्या जादे बढ़ जाती है इसलिए आप देखेंगे ट्रेनों में लिखा रहता है कि रात 10 बये से सुबा 6 बये तक मोबाईल इ इंडिकेटर लगा दिये जाता है आप ट्रेन में देखेंगे ऐसे इंडिकेटर लगे रहते हैं ग्रीन का मतलब एकदम मेंटेन है बैटरी कोई दिक्कत नहीं है यलो चार्जिंग मूड में रहती है और अगर रेड जलने लगा है तो समझेगा कि आपका जो बैटरी है वो short circuit का डर होता है आप ट्रेन पर प्आइदान की पास दिखेगा एक और लिखा रहता है side filling और एक और लिखा रहता है lift here वो कही भी लिखा रहता है मतलब कोच को उठा लिए जाता है अब बोगी को साइड में कर दिया जाता है तो उठाने के लिए आखिर कहां पर आख क्रेंड फासाईएगा वही न फासाईटा न पताचला कहीं और फासा देंगे तो अंदर का कोई इस्टूमेंड तूट जायगा तो फासाने वाले जगळ को indicate करने के लिए लिखा रहता है lift here यहां देखिए उठा लिया गया यह उपर उठ गया और इसकी जो बोगी जिसमें चक्कार रहता है उसे बोगी करते हैं बोगी बार निकल जाए आप side feeling का मतलब समझते हैं side feeling का मतलब होता है side मतलब इस side से feeling मतलब भरिये यह पानी भरने के लिए जगा दिया होता है side feeling ताकि टंकी में पानी को आप भर सके पानी भरने की बिवस्था railway के हर station पे नहीं रहते हैं बड़े बड़े station पर इसकी बिवस्था रहती है इसके लिए आप देखेंगे 4 इंच मोटा एक pipe रहता है जिसमें से ये flexible pipe निकले रहते हैं इन pipe की मदद से हम यहां से railway का कोई staff side feeling जहां रहता है वहां उस पानी को भरन की टंकी अलग रहती है तो दो इस side में दो इस side में रहती है यानि total 4 टंकी रहती है और एक टंकी की जो capacity होती हो 500 लिटर रहती है और इसको भरने में 20 मिनट का समय लगता है तो यह आप देखें total capacity कितनी हो जाएगी 500 लिटर की एक रहती है इससे चार टंकी रहता है क्योंकि ट्रेन लेट नहों वहां असपस लिग दिया जाता है साइड फिलिंग यहीं से आप उसको भरिए लेकिन शुचुरा एक दिक्कत आ गया अब बताईए जहां टंकी बनाना था वाँ अब क्या करेंगा है अब यहां एक बराबर रहते हैं सब अब यहां एसी लगे होने के वैसे हमको टंकी कहीं और सेट करना पड़ेगा इसलिए टंकी नीचे सेट कर दिये जाता है जिसे डो ड्रम, सिलिंड्रिकल टाइप के दिखाई देते हैं, जिसे वाटर टैंक है, इसी में से पानी का यूज किया जाता है अब ये जो AC लगे होते हैं, इसे हम कहते हैं, रूफ माउंटेड पैकेज यूनिट, ये दो ठो AC होते हैं, एक इस दरवाजे के ऊपर होते हैं, एक उस साइड के दरवाजे पर होते हैं, हर AC की छमता 7 टन होती है, इसलिए एक ट्रेन के कोच में, एक डिबे में 2 AC है, अता इनकी क्या हो गई, छमता हो गई, ये चलते हैं, 415 भोल्ट के 3 फेज AC सप्लाई से, इन्हें जनरेटर द्वारा दे दिया जाता है, 3 फेज AC सप्लाई, देखें, ट्रेन के जो पानी भरा जाता है, जनरली किसी डिबे में उपर की ओ टंकी रहता है, जबकि AC वाले में नीच इनका जो वेस्टेज था, वो पट्री पे गिरता था, जिससे पट्रीयों को जंग लग जाता था, तो जो पहले के जमाने के ट्रेन थे न, बाथरूम, उसमें ओपें डिस्चार्ज सिस्टम था, यानि अगर कोई ट्वाथरूम गया, तो उसका टोटल भी वेस्टेज है, पट्री पर गिरेगा, इससे दो समास्या, एक पट्री पर जंग लगता था, दूसरे, जब रेलेवे इस्टेशन पर ट्रेन खड़ी रहती थी, और उसमें कोई बाथरूम गया है, तो रेलेवे ट्रेक पर बहुत जादे गंदगी होने लगती थी, बड़े इस्टेशनों पर इससे सफाई कर दिया जाता था, लेकिन छोटे इस्टेशन पर साफ करने की कोई बेवास्ता नहीं थी, इससे बचने के लिए रेलेवे ने ओपन डिस्चार्ज सिस्टम को बंद किया, आप देख्यों मैं पहले के ट्रेन में एक पाइप ऐसे लटका रहता था नीचे सा इसके जगह पर रेलेवे इस राउंड सेप के टंकी को लाया, बातरूम को सेट किया, जिसे कहा जाता है, कंट्रोल डिस्चार्ज ट्वालेट सिस्टम, सॉटकट न कहेंगे, तो सी, डी, टी, सी, ये क्या करता है, ये ट्वालेट को कंट्रोल करके रखता है, जब तक कि ट् अंदर से डिस्चार्ज का ढखकन खुलेगा ही नहीं कि बाहर नीचे गिरे, लेकिन इस विदी द्वारा आप गंदगी को रोक सकते हैं, लेकिन गंदगी थोड़े दूर पर तो हो ही रही है, ट्रेक को भी जादे खत्रा हो रहा है, क्योंकि उसमें जंग लग रहा है, इसक अंदर कई थो पार्ट बने रहते हैं, उसमें बैक्टीरिया जीवानों को डाल कर डियाडियो भेजी रहती है, ये क्या करते हैं, हमारे ट्वालेट बात्रूम को उसको डिकंपोज कर देते हैं, उसको छोटे-छोटे टुकडों में तोड़ देते हैं, डिकंपोज कर देते और गैस बनाकर वो निकल जाते हैं इसमें किसी तरह का maintenance भी नहीं है track पे गंदगी भी नहीं होगी और track भी जंग लगने से बच जाएगा अथा अभी के समय में जितने भी toilet है वो DR-DO दोरा बनाए गए bio toilet का ही यूज हो रहा है ये सम आउट डेटेड हो चुके है bio toilet की एक खराबी है कि अगर उसमें आप कलंग या कुछ कचड़ा प्लास्टिक डाल देंगे तो बैक्तिरिया अच्छा से काम नहीं कर पाएंगे इसलिए लिखा रहता था किरिप्या इसमें कचड़ा नडाले लेकिन हिंदुस्तान के लोग को एतना समझे इसा पानी टो डालते ही नहीं आपके नहीं बता सकते हैं अगर आपको पता करना है कि टो आपको कोच से बाहर आना पड़ेगा और नीचे का देखना पड़ेगा कि कौन से परकर कर का कोश में अल्टरेटर हटा कर एक जंड़ेटर कार दißtu तो होता है वह चारसो-पंदरा फोल्ट में लेता है लुकि बनाएखे यह शाड़े 700 बोल्टेज बनाता है कि ताकि AC कोश तक पहुंचते-पहुंचते वह 415 बोल्ट मिल जाये लंबे दूरी के ट्रेन में एक पैंटरी कार होता है जिसमें खाना बनाये जाता है उसमें इस तरह से खाना बना दिया जाता है और आपको सर्व कर दिया जाता है लेकिन बहुत सैसी train है जिसमें पेंट्री कर नहीं होता है तो उसे on board catering यानी बड़े station हो से खाना डारेक्ट readymade मना कर उसमें सर्व किया जाता है train के किसी किसी डब्बे पर आप toilet के पास इस तरह से lining देखते होंगे ये general boggy को दरसाता है कि ये boggy general है इसमें कोई भी गुश सकता है reservation की जरुवत नहीं है general boggy की एक और पहचान होती है कि इसमें तीन दरवाजे लगाए जाते हैं तीन दरवाजे इसलिए लगाए जाते हैं क्योंकि इसमें भायाना कोच के पूरा भीड होता है दम भायाना कि दम देखिये नहीं अता यह भीड जल्दी से निकल जाए और जल्दी से इंट्री कर जाए इसलिए इसमें तीन दरवाजे दिये जाते हैं sleeper में केवल दो दरवाजे दिये जाते हैं एक साइड में एक चीज़ आप गोर किये होंगे कि general boggy या तो सुरू में लगाता है या तो last में लगाता है यानि अमूमन दोनों साइड में लगाता है बीच में general नहीं रहते हैं बीच में sleeper boggy को लगाए जाता है और AC को देखिए sleeper boggy में अगर हम तीन दरवाजे देंगे तो उसमें seat की संक्या घट जाएगी इसलिए उसमें दो ही दरवाजे दिये जाते हैं और sleeper में भीड भी कम रहता है दूसरा sleeper का अगर आप lawn देखिएगा तो एक से दूसरा जुड़ा रहता है आप यहाँ देखिए एक connect करने के लिए एक दरवाजे दिये रहते हैं आप यह काले रंग का पाइक देखिए होंगे इस तरह से किसी किसी train में रहता है तो यह इस boggy से आप उस boggy में जा सकते हैं यहाँ नीचे एक पैरदान बना दिये जाता है ताकि आप वहाँ से जा सकते हैं आप देखेंगे sleeper क को सुरू में दे देते हैं और लास्ट में दे देते हैं और बीच में इसे नहीं देते हैं क्योंकि बीच में देने के बाद connection कट जाएगा railway के कुछ डिबों पे देखेंगे side में यहाँ आपको पीले रंग से corner को रंग देता है और कुछ डिबबे को पीले रंग से नहीं रंगता है इसका main ये region होता है ये coupling को दरसाता है देखें coupling क्या होता है दो डिबबे को जोड़ने के लिए एक coupling का परियोग करते हैं यहाँ पहले जमाने के जो नीले रंग के डिबबे थे उसको जोडने के लिए screw coupler का परियोग करते थे यानि इस डिबबे को और इस डिबबे को जोड़कर एक hook से इस screw को कस दिया जाता था इसमें समस्या क्या होती थी कसने का तो कस दिया जब train चलती थी तो उसमें तनाव रहता लेकिन जब train रुखती थी तो रुखने के बाद से ये screw नीचे हो जाता था और ये डिबबा उस डिबबे पर चड़ने का डर होता था टक्रा मच जाए तो इस टक्राने को रोकने के लिए इसमें दो दोठो side buffer लगाए जाते थे ये side buffer ये इतना सब रहता है बच्पन में हम लोग कहते थे कि चुम्बक है ये चुम्बक नहीं ये spring है कि अगर train रूख गई screw coupling से तो ये डिबबा उस पे ना चड़ जाए तो ये इस पे चड़ेगा तो ये side buffer जो है आपस में टक्राएंगे और इसमें spring लगा रहता है ये कुछ अंदर भूच जाएगा और फिर ये उसको ढखेल देगा इस तरह से ये एक दुरगटना को रोक सकती थी लेकिन इसमें जटके जादे लगते हैं दूसरा एक और डिमेरिट है कि इसमें आपको लोहे की बरबादी है दो दो टो side buffer जोड रहे है इतना heavy फिर इस डिबबे को जोडने के लिए screw coupling का परियोग कर रहे है तो इतना क्यों किया जाए तो railway ने दिमाग लगाया उसने ये बीना पीला पट बॉफर नहीं मिलेगा आपको बलकि इसका जो coupling होता है LHB का वो होता है center buffer coupling यानि इसके बीच में ही जो buffer यानि spring लगाना होता है उसी के मुह उपर एक क्या कर देते हैं coupling भी जोड़ देते हैं यानि वही डिबबे को जोड़े रहता है और वही spring का भी काम करता है आप देख में ये वाला मोटा सा हिस्सा ये किसका काम का दिया coupling का तो ये शुरुवाती भाग इसका coupling का है अब पीछे का भाग buffer का है तो इसे हम कहते हैं CBC यानि center buffer coupler इसमें क्या होता है ये जादे अच्छा माना जाता है इससे accident होने के बाद train को इधर उदर छटकने का मतलब में center coupling यानि CBC होता है उसका kona पीले रंग से रंग दिया जाता है और जिसमें नहीं रहता है उसको नहीं रंग आ जाता है तो ये जो central coupling था यानि CBC तो जितने भी LHB coach आये थे नए जमाने के उसमें ये already inbuilt था लेकिन जो पुराने जमाने के ICF coach थे उसमें आज भी side buffer का य दिया गया है तो इसको देखा गया railway द्वारा कि इस डिब्बे की अभी IU है इसका age है बस इसमें problem है इस side buffer और screw coupling से तो इसके screw coupling को हटा दिया गया और side buffer को हटा दिया गया और इसमें CBC यानि center coupling को जोड दिया गया इसकी पाचान आराम से कर ली जाए इसलिए इसके side में इसमें अभी भी आपको side buffer दिखाई देगा इसमें side buffer है और ये screw coupling का परियोग कर रहा है और LHB की तो बाते नहीं के रिए इसमें तो CBC देता ही है आप train के डबे पर कुछ number लिखे देखे होने हैं इसे हम coach number कहते हैं ये 5 digit यानि 5 अच्छर का होता है शुरुआत के जो 2 digit हो 0-4 यानि ये 2004 का बना हुआ है लास्ट में पढ़िए 0-52 ये AC coach को दरसाता है दिखे AC coach एक नंबर का दिबा माना जाता है तो एक से लेकर 200 तक का नंबर ये AC coach को दरसाते हैं एक से लेकर 200 तक का तो आप बताए ये 52 किसमें आएगा एक से लेकर 200 के बीच में यानि ये AC Slipper होगा Slipper वहोगी 200 से 400 होगा आप देखे इसमें लिखा है 95335 तो 95 क्या है कि ये डिबा वहागा इनी सो अन्ठान्वे का बना है 335 तो ये 200 से 400 के बीच में आएगा और ये कौन सा है तो Slipper को ये दर्सारा है Slipper के बाद आता है आपका General तो General कहां से होगा तो भई 1 से 200 AC हो गया 200 से 400 Slipper हो गया तो 400 से लेके 600 के बीच में आपका General Dibba आ जाएगा आप यहाँ पर यह लिखा है हम यहाँ बड़ा लिख देते हैं 12 429 तो यह कब का बना है? 2012 का 429 देखिए 400 से लेके 600 के बीच में आएगा अता यह General Dibba है General Dibba की दो और पहचान आपको बता दिये हैं कि आपके दरवाजे इसमें कितने दिखाई देंगे? तीन दरवाजे इसमें दिखाई देंगे साथ में, साइड में यहाँ इसे लाइनिंग भी दिखाई देगी अब 600 से 700 चेर कार को दरसाता है देखिए, ट्रेन में जब भीड जादे हो जाए और सब को रिजर्वेशन नहीं दे पाती है तो कम दूरी के लिए चेर कार दे दिया जाता है उसमें काफी अच्छा के चेर होता है अरांदायक होता है फ्लाइट के जैसे जैसे जन्ड सताब्दी हो गया इसमें केवल आपको बैठने के लिए यही मिलेगा और इसका भी रिजर्वेशन होता है तो वो chair car के डिब्बा को दर्साए जाता है कहां से 600 से लेके 700 तक के chair car को दर्साए जाता है जैसे यहां लिखा है 02-615 अब बताए यह 2002 की बनी है 615 तो इसी के बीच में आएगा यह जंसताब्दी ट्रेन है और यह chair car डिब्बा को दर्सा रहा है अब 700 से 800 तक का नंबर जो होता है वो sitting com luggage को दर्साता है जब कभी railway को ऐसे डिब्बे भेजने रहते हैं कि जिसमें जादे समान नहीं ले जाना है तो क्या करते हैं उस डिब्बे में आधा बैटने का जगा बना देता है sitting के लिए और आधा luggage को बना देता है और इसी को हम लगेज है आधा जो लगेज होगा और आधा में आदमी बैठेंगे तो इसको generally railway क्या करती है कि इसको विक लांग स्रेड़ी में डाल देती है क्योंकि handicap की संक्या कम होती है तो उनको इसी में डाल देती है आप इसमें safe रहिए तो यह आप इसको पहचान सकते हैं यह 2008 का है आप जिस वी CDPay के उपर 800 से जाधे का नंबर लिखा रहता है तो या तो वह चिठी ले जाने वाली बोगी होगी या तो पेंट्रीकार वाला होगा जैसे हिदे के Pेंट्रीकर में क्या लिखा आठ 소 5 तो 805 यह नहीं 800 से जाधे है ताभी 1 आप पढ़िए तो 15 का मतलब क्या कर दर बाएं 2015 का एे 857 जञटे से जादे ड्रकार 8000 से ज्ञादे में यहीं जा आफ्या कार होगा आप यहां एक चीज से दखेंगे यहां दर्शाया है कि मतलब अब ट्रेंगकर पूरी ट्रेंड जा चुक है यही लास्ट कि निफार होता है LV का मतलब होता है last vehicle यानि आखरी डिबा अब निकल गया है tension free train कहीं से टूटी नहीं है बीच से आप tension free रहिएगा इसके अलावे आप देखेंगे यहां एक light लगा रहता है जो continue नहीं जलता है बलकि blink करते रहता है साइड में भी लगा दिया रहता है यह इसलिए बताता है कि अगर बीच में कहीं train में कोई fault आ जाता है train रुकती है तो पीछे से अगर कोई same track पर train आ रही है तो उसे वह light देख सके अब यह light को energy कहा से मिलती है तो battery से मिलती है आप train में सफर करते समय इस तरह से सीफा या डबलू या डबलू एल साइन देखे होंगे यह संटिंग साइन सिगनल साइन इस सब का मतलब क्या होता है और आप एक चीज़ और देखे होंगे कि कभी कभी सिगनल ग्रीन रहता है फिर भी सब्सक्राइब बड़ी के लिए जय है